ये बात जानते हैं, लेकिन ये गलत टाइम पे क्लास को लीव किया है उन लोगों ने। काफी बच्चे अभी क्लास लीव कर गए, 68 बच्चे बचे हुए हैं, 82, 83 बच्चे क्लास कर रहे थे। नवाब सर का इस पार्ट सिर्फ नवाब सर पढ़ाते हैं नहीं, मेरा शुरू से ही कहना है कि आपको पढ़ना और पढ़ाने का अंदाज भी आपको सिखाना है मेरे को, कि जो आपके पढ़ने के अंदाज है दैट इज नॉट करेक्ट। आपके पढ़ने के जो अंदाज है वो गलत है, आपको अपने पढ़ने का अंदाज को चेंज करना। तो उसके लिए मैं आ, कुछ कुछ चीजें मोटिवेशनल चीजें या तरीके आपको बताता रहता हूँ। देखो स्टार्टिंग से मैं आपको गाइड कर रहा हूँ, मैं आपको लेके चल चुका हूँ। अब एंट्रेंस को लेकर आपको कैसे तैयारी करनी, आपके अंदर क्या क्या कमियां होनी चाहिए, कैसे कमियों को दूर करना है, किस लेवल के सवाल को कैसे हैंडल करना है, डीपीटीज को अटेम्प्ट करने का तरीका क्या है। देखो नए नए चीजें आ रही हैं, डीपीटी का क्वेश्चन सब आपको अपलोड किया जाए, डीपीटी के सॉल्यूशन अपलोड कर दिए जाएंगे, खासकर मैथ्स को लेकर, ठीक है। जो भी तगड़ा सवाल हो, रिलेटेड भी अगर मॉनिटर से वो सवाल नहीं बना है, है ना, तो Sabit is doing well in maths, Nida is doing well in maths, and who is also, एक और लड़का था uh, जो टॉपर था तुम लोग का, अभिनव, अभिनव क्या था, अभिनव नाम था ना, uh, जो last, Avinash, Avinash is also doing well, लेकिन अविनाश का जवाब अच्छा नहीं आया, ठीक है।
Sir Avinash.
तो वो बच्चों आप ना, आप लोग ना अपने अपने डिस्कशन करके सवाल के कुछ पांच सवाल के तुमने डाल दिए, पांच के तुमने डाल दिए, पांच के तुमने, अगर आप अच्छे से नोट्स बना रहे हो तो उसको अपलोड कर दो, फोटो को पिन कर दो तुम निदा ना, ताकि किसी भी बच्चों को ना आप जाकर के ग्रुप में, सब बच्चे टेलीग्राम ग्रुप में ऐड रहेंगे ना, टेलीग्राम ग्रुप के रूल्स पहले पढ़ लेंगे उसके बाद, ठीक है। चलो टाइम क्या, मैं जल्दी से मैं आपको एक छोटी सी कहानी सुनाता हूँ। आपने बचपन में, अपने बचपन में सीखा होगा, आपने सुना होगा टॉर्टोइज एंड रैबिट की कहानी, कछुए और खरगोश की कहानी बचपन में हिंदी की किताबों में, इंग्लिश की किताबों में होता था, और दोनों में रेस होता है। तो जानते क्या है कि भाई जीतता कौन है? जीतता है खरगोश नहीं, कछुआ। खरगोश इतना तेज दौड़ते हुए भी कछुआ जीत जाता है। तो उसका मोरल ऑफ द स्टोरी क्या था? खरगोश सो गया था तो मोरल निकाला गया था, slow and steady wins the race. आप इसको ऐसे नजरिए से देखो, हाँ बिल्कुल कछुए ने लगातार मेहनत की, लगातार चलता रहा, वो रुका नहीं और रेस जीत गया। मैं इसको ऐसे देखता हूँ, कछुआ जीता इसलिए क्योंकि खरगोश सो गया। खरगोश सोता नहीं तो कछुआ जितना भी लगातार मेहनत कर जाए खरगोश तो जीत ही जाता। यानी वही समझने का नजरिया कि आप इस सवाल को, इस चीज को कैसे सोच रहे हो, क्या आप गिलास को, एक भरा गिलास को कैसे देख रहे हो, सॉरी आधा गिलास खाली है आधा भरा हुआ है, उसको कैसे देखते हो आप, कैसे बोलते हो आधा गिलास खाली है या आधा गिलास भरा हुआ है? ये बोलने और देखने का नजरिया आपका। तो मेरा कहना है कि अगर आप सच में बहुत तेज हैं, बहुत अच्छा पढ़ने में तैयार हैं और आप अपने आप को कंसिस्टेंट नहीं रखे हुए, और एक बच्चा कंसिस्टेंट है, तो इसका पहलू समझो आप। एक बच्चा कंसिस्टेंट है जो लगातार अपने टेस्ट में पचहत्तर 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 मार्क्स ला रहा है, और एक बच्चा ऐसा जिसने 85 में से 85 भी लाया, कभी वो 50 भी ले आता है, कभी वो 75 ले आता है, कुछ रैंडम फिक्स नहीं है। लेकिन एक बच्चा जो है 75 मार्क्स पे एकदम फिक्स किए हुए है, तो वो वो बंदा।
अपने आप को जान रहा है कि अगर मैं AMU का एग्जाम दूंगा तो मेरे भी मार्क्स 75 के आसपास है। कंसिस्टेंट बंदा लगातार मेहनत कर रहा तो वो कामयाब रहेगा। लेकिन जो बंदा रैंडम है, कभी 85, कभी 70, कभी 50, उसको पता ही नहीं है, वो अपने पहलू को जान ही नहीं रहा है, वो अपने अंदर के कॉन्फिडेंस को जान ही नहीं रहा है कि वो कितना सवाल कर पाएगा उस दिन। तो कंसिस्टेंट रहना ज्यादा अच्छा है। लेकिन अब आप मान लो, आप सब लोग मेरे से 70 बच्चे, दूसरे वाले बैच में 180 बच्चे हैं, 140 बच्चे हैं, और भी बैचेस बनेंगे, सबको ये ज्ञान मैं दूंगा, सब लोग कोई फॉलो करेगा, कोई इसको नजरअंदाज कर देगा, कोई इस बात को लिख लेगा अपने कॉपी में कि नवाब सर ने आज सिखाया है कि हमें कंसिस्टेंट रहना, अगर हम 3 घंटे पढ़ रहे हैं तो रोजाना 3 घंटे पढ़ेंगे, अपने मार्क्स को कंसिस्टेंट रखेंगे। अगर संडे टेस्ट में नवाब सर ने कहा था 95 मार्क्स लाने हैं तो मैं 95 का टारगेट लेकर के उसी के आसपास घूमता रहूंगा। ये नहीं कि एकदम लार्ज मार्जिन आ रहा है कि भाई कभी 95 ला रहा हूं, कभी 60 नंबर ला रहा हूं, ऐसा बिल्कुल नहीं, एकदम कंसिस्टेंट लेके चलना है। ऐसे लोग अक्सर अच्छा रिजल्ट देते हैं। जैसे कोई बंदा, उसके मार्क्स 80 80 80 आ रहे हैं, वो क्लास में टॉप नहीं कर रहा, हो सकता है उससे अस्सी, 85 में से AMU वाले पेपर में उस 80 80 ला रहा है वो, लेकिन उससे भी अच्छे 20 बच्चे हैं जो कभी कभी 84 लाते हैं, कभी 85, और भी लोग हैं जो नीचे ऊपर होते हैं, लेकिन वो बच्चा 80 पे फिक्स है। मैं फिर से वही कह रहा हूं, वो खरगोश जो है जो ऊपर नीचे हो रहे हैं, वो कछुआ है जो 80 पे फिक्स है। तो वो जान रहा है कि हम 80 लाते हुए अक्का पक्का मेरा सिलेक्शन डन है। तो इसलिए ध्यान रखना, कंसिस्टेंट होना ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो फर्स्ट पार्ट जो आपने स्टोरी में सीखा था वो यही था, slow and steady wins the race. लेकिन फिर से मैं एक बात बोल रहा हूं, अगर इस स्लो से हो सकता है आपको नुकसान हो जाए। मैंने मानता हूं कि थोड़ा सा आपका कट ऑफ इंक्रीज होने के पीछे Image Classes का बहुत ही ज्यादा योगदान है, इसलिए ज्यादा ज्यादा योगदान है क्योंकि पहले बच्चे इतने डेप्थ में इतने तगड़े लेवल की तैयारी नाइन्थ एंट्रेंस का नहीं करते थे। सब वही भीड़ बकरी आई, एक दो कोचिंग है आए और इधर ही पढ़ा, सब एक ही जैसा आए, उसमें से कुछ कुछ अच्छे अच्छे बच्चों ने आया, कट ऑफ वैसे ही रहा। कट ऑफ हर साल इंक्रीज हो रहा है और ये मैं गारंटी देता हूं अगले साल भी कट ऑफ इससे ज्यादा जाएगा, क्योंकि अगले साल और भी बच्चे हम पढ़ाएंगे और, और भी कंपटीशन टफ बनाएगा, क्योंकि हम सबको एकदम एक जैसा तैयार करते हैं। ये तो ऑनलाइन का फायदा है, सबको बराबर, ऑफलाइन वाले को भी सबको बराबर ट्रीट करते हैं, कोई ऐसा तो नहीं है कि भाई तुमको ज्यादा पढ़ा रहे तुमको कम पढ़ा रहे। तो सबको जब एक नॉलेज दिया जा रहा है तो अब आपको अपनी कैपेबिलिटी को देखना जरूरी है, ठीक है। तो बिल्कुल 67 है तो उससे बढ़ेगा, ये क्लियर है, तो बिल्कुल हर बार एक एक दो दो नंबर करके बढ़ता जाएगा, ये कंपटीशन है। जामिया का कट ऑफ भी बढ़ा, आप जो लास्ट 3 साल का रिकॉर्ड देख लो, आपके सामने डे 1 में मैंने बात किया ओरिएंटेशन सेशन में। लेकिन जो बात आपको बतानी वो बात तो गौर से सुनो आप। That was first part of the story. The second part of the story, कहानी अब शुरू होती है। अब इस बात को देख करके खरगोश बुरा मान गया, बोला ना तू कैसे जीत गया भाई, मैं तो जीतने नहीं दूँगा तुमको, वो तो मैं सो गया था। तो कछुआ बोला अच्छा आओ फिर से रेस दौड़ो। बोला ठीक चलो आओ। रेस शुरू होता। इस बार खरगोश सोता ही नहीं, क्योंकि उसको चोट लगी, दिल पे चोट लगी, ललकार मिला, सामने वाले ने ललकारा। अब आप लोग ललकारते नहीं हो ना, तो आपने अगर सच में कम मार्क्स लाया तो आपको अंदर से चोट लगनी चाहिए, मैं कम मार्क्स क्यों लाया हूँ, नवाब सर ने जब टारगेट दिया तो मेरा टारगेट पूरा क्यों नहीं हुआ। तो second part of the story कि यार बिल्कुल खरगोश इस बार सोया ही नहीं, यानी द बेस्ट पार्ट, आपको पता है कि आपके घर में शादी होने वाला है, आपके दो दिन तीन दिन चार दिन बर्बाद होने वाले हैं शादी के बाद, तो आपकी जो कंसिस्टेंसी है, नवाब सर ने कहा था रोजाना दो घंटे या तीन घंटे पढ़ना है, वो तो ब्रेक हो जाएगा, तो मैं तो डिसकंटिन्यूअस हो जाऊँगा। नवाब सर कहे डिसकंटिन्यूअस बच्चे का अच्छा रिजल्ट नहीं आता है, कंटिन्यूटी मेंटेन रखो। तो यार आपने पहले से किया क्या कि नहीं, दो घंटे जो इधर इधर दो घंटे पढ़ रहे थे, इधर ही इसको आपको चार घंटे पढ़ा करके आगे वाले काम आपने पूरा मैनेज कर लिया, या बाद में चार चार घंटे दे करके अपना टाइम को मैनेज कर लिया। क्लास नो ऑनलाइन का कितना शानदार फायदा, क्लास छूट भी जाए ना भाई, रिकॉर्डिंग देख करके जल्दी से मैनेज कर लेंगे, मैनेज कर लिया। स्कूल के काम को लेकर बहुत अच्छा से बात आता है। आज एक बच्चियों ने पूछा क्या कि सर स्कूल में भी बर्डन है और कोचिंग का भी बर्डन है, दोनों मैनेज नहीं हो सकता। अभी एक बच्चा ये आपसे कह रहा था स्कूल में एग्जाम चल रहा है, स्कूल के एग्जाम्स में अगर आपके 95% आते हैं, दो चार परसेंट कम हो जाएँगे, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। लेकिन अगर स्कूल के टॉपर हो तुम और आपके मार्क्स AMU में सेलेक्ट नहीं होगे, जम के जूते पड़ेंगे, चप्पल पड़ेंगे, गालियाँ अलग से पड़ेंगी। ठीक है, जितने स्कूल के टॉपर थे, बड़ा स्कूल में टॉप टॉप करते थे कि AMU का एंट्रेंस ना निकाल पाए तो क्या बात के टॉपर थे। तो इसलिए अगर आप सच में अंदर से टॉपर हो तो इस बात को साबित करो, और उसमें दो चार परसेंटेज कम हो जाए स्कूल के ना तो कोई फर्क नहीं पड़ता। और एक बात खास बात सुन लो, टॉपर बच्चे लास्ट मोमेंट में नहीं पढ़ता है। एग्जाम आने वाला सर पढ़ाई करना शुरू कर, अरे उनकी तैयार होता है, वो हमेशा अपडेटेड होता है। सर लो ना टेस्ट, कब लेना टेस्ट, कल एग्जाम लो मैं तैयार हूँ, बस एक बार वो रिवाइज करते हैं, दस पंद्रह बीस मिनट चाहिए उनको रिवीजन के लिए। टॉपर बंदा हमेशा अपडेटेड होता है। हाँ सर, जो भी पढ़ाया जा रहा है मैं एक एक नोट्स, एक एक चीज, सब चीज अपडेट लेके चल रहा हूँ। तो moral of the second part of the story was, बिल्कुल फर्स्ट पार्ट कह रहा था slow and steady wins the race, लेकिन सेकंड पार्ट सेज स्लो को अगर हम फास्ट कर लेते हैं, यानी हम सोएँगे नहीं, हम शादी में नहीं जाएँगे। एक बच्चा था जिसने लास्ट मोमेंट में एग्जाम के लास्ट टू लास्ट ईयर की बात है, देखना आपको स्टोरीज इसलिए सुनाता हूँ ताकि आपको प्रूफ मिलेगा, ठीक है। अ, उसने बोला सर मेरी घर में शादी है, आप लोग लेट तो नहीं हो रहे ना, सही है ना, कोई ज्यादा टाइम तो नहीं ले रहा हूँ, ओके ना?
No sir.
सिर्फ निदा से थोड़ी बात चलेगा, बाकी लोग भी तो बताएं। और ओके ना, अगर मैं 10-15 मिनट ज्यादा ले लूं तो चले ना एकदम, है ना? क्योंकि ऐसे मौके बहुत कम आते हैं कि नवाब सर फिर मैं मोटिवेट तो करूंगा, लेकिन इट्स टेक टाइम। अब बस बात मैं क्लास टाइम एंड होने के बाद आपको मोटिवेट कर रहा हूँ, तो थोड़ा सा एक्स्ट्रा टाइम ले रहा हूँ, उसके लिए माजरत चाहूंगा मैं, ठीक है। तो वो बच्चे ने मेरे से कहा कि सर, एक अच्छे बच्चों की एक बड़ी खास बात, वो अक्सर टीचर से, अपने पेरेंट्स से, या जिसको भी वो मेंटर मानते हैं, जिसको वो अपना गार्जियन टीचर मानते हैं। आपके बैच में भी गार्जियन टीचर का कॉन्सेप्ट है, your guardian teacher is Mudassir sir. कभी भी कोई मशवरा लेना हो या कुछ करना हो तो एक बार मुदस्सिर सर से पूछो, सर ऐसा वैसा कुछ चीजें हैं, क्या करें। टेलीग्राम चलाते हैं वो, उनका नंबर भी है, आप उससे बात कर सकते हैं उनसे ना, एक बार टेलीग्राम पर मैसेज कर लो, सर ऐसी बात है। तो उसने मेरे को मेंटर था, उस वक्त बैचेस कम चलती थी, तो मैं ऑलमोस्ट बैचेस का मेंटर था, मैं ऑलमोस्ट बैचेस का गार्जियन टीचर था, उनको बताता था। उसने मैसेज किया, मेरे घर में शादी है नवाब सर, तो मैं क्या करूं, मैं शादी में जाऊं या ना जाऊं। एग्जाम के 10 से 15 दिन पहले की बात है, उस वक्त करो या मरो सीरीज चल रहा था। मैंने कहा एक बात याद रख लो, अगर तुम्हारा कंटिन्यूटी ब्रेक हुआ तो जो तुम रैंक ला रहे हो, रैंक तुम्हारा सिलेक्शन तो पक्का है, ठीक है, बट जो तुम रैंक का एक्सपेक्टेशन किए हो ना, वो रैंक नहीं आने वाला। वो बंदा शादी में तो गया, लेकिन बस उसी दिन गया जिस दिन उसको एकदम इंपॉर्टेंट उस दिन रहना जरूरी है। और उसके बाद वो ऑनलाइन का मामला दिया, तो फायदा है कि शादी में घर में जाने के बाद भी आप पढ़ाई कर सकते हो। और कितने ऐसे ऐसे एग्जाम्पल है। रिमसा कुलसुम जामिया में रैंक 4, क्या करती थी सर, ट्रेन पे हूँ, ट्रेन पे लेक्चर्स पढ़ के बैठ के पढ़ रही हूँ, क्लास एक भी नहीं छोड़ा। एक बच्ची जिसकी रैंक 10 या 11 आई थी, कार में बैठे बैठे टेस्ट पेपर दे रही है, नहीं सर मैं टेस्ट पेपर नहीं छोड़ूंगी, मैं क्लास नहीं छोड़ूंगी, चाहे अम्मा अब्बा कहाँ भी ले जा रहे हो। डेडिकेशन देखो। वो जो बच्चा जिसकी मैं कहानी सुना रहा हूँ, उसकी भी कोई खास रैंक नहीं आई थी, बस AMU में 2020 के पेपर में रैंक 4 आई थी। शीश भाई है आपके, 2 साल सीनियर आपसे, शीश नाम है उसका, रैंक 4 आई उसकी General Category में। डिफरेंट बनो तभी जाके कुछ डिफरेंट कर पाओगे, डिफरेंट करो तभी जाके कुछ डिफरेंट बन पाओगे। तो अगर आपके अंदर ये कंसिस्टेंसी से हट के 2 घंटे की जगह आप 3 घंटे पढ़ सकते हो, याद रखना अपने 8th क्लास में एक है साइंस की किताब, 9th क्लास में तीन-तीन किताबें हो जाएंगी, physics, chemistry and biology. History, history, civics, geography पढ़ते हो, अब नाइन्थ, टेंथ क्लास नाइन्थ में इकोनॉमिक्स भी बढ़ जाएगा, मैथ्स की इतनी मोटी किताब हो जाएगी। तो लेवल आपका बढ़ने वाला है, आप और ज्यादा पढ़ने वाले हो। तो अगर यही स्ट्रेटजी आप थोड़ा सा अपना बढ़ा लो, ठीक है, आपको फायदा होने वाला है। अभी एंट्रेंस में फायदा हो जाएगा यार, 3 घंटे पढ़ सकते हो तो क्यों नहीं 3 घंटे पढ़े यार। Second part, moral of the story is what, slow and steady wins the race. Then what is the moral? Slow को अगर हम फास्ट कर दें और कंसिस्टेंट रहें, रेगुलर लगातार पढ़ते रहें, तो और अच्छा रिजल्ट दे सकते हैं। थर्ड पार्ट, इस बात को देखकर खरगोश ना खुश हुआ, जीत गया, मोगैम्बो जीत गया। कछुआ बुरा मान गया कि यार कैसे जीत गया ये।
वो गया खरगोश के पास और जाकर के बोला, ए खरगोश चचा, ऐसा है ना कि रेस फिर से होगा। बोला, है काहे, कैसे जीतोगे तुम मेरे से? बोला एगो शर्त है, शर्त ये है कि जो रेस होगा ना उसका रास्ता मैं डिसाइड करूंगा कि दौड़ना कहाँ। बोला हाँ हाँ ठीक है, कोई बात नहीं, दौड़ा लो, कहाँ दौड़ाना है, ठीक है, हाँ हाँ, बार बार तीन बार। तो रेस फिर से शुरू हुआ, दौड़ गया वो, आधा रास्ते दौड़ा, आधा रास्ते दौड़ने के बाद आगे देखता कि यार ये क्या, ये तो पानी ही पानी है, अब वो पानी में कैसे करे, कैसे चले पानी में। और कछुआ अपने मस्त चाल से ना बिंदास आता गया और आ करके पानी में, पता है कौन जीता? कछुआ। Moral of the story, slow and steady wins the race. आपने कहा कि नहीं सर, हम दो घंटे नहीं, हम तीन घंटे पढ़ेंगे, हम कंसिस्टेंट पढ़ेंगे, दिन रात एक करेंगे, वक्त यही है, यही वक्त है हमें सिखाएगा, यही वक्त हमें कामयाब बनाएगा, यही वक्त है माँ बाप को साबित करने का कि हमारे पास टैलेंट है, यही वक्त है लोगों को दिखाने का कि हम सच में कर सकते हैं। और जो कामयाब जो बच्चे लगते हैं, जो अपने स्कूल में टॉपर्स नहीं है, मैं आपको बता दूं, एंट्रेंस में, बोर्ड्स में जो आप टॉप, टॉप कर रहे हो ना, जो एकेडमिक अगर अच्छा है, आप अपने स्कूल के टॉपर हो, इसका कोई गारंटी नहीं है कि आप अपने एंट्रेंस में भी टॉपर रहो। एंट्रेंस की कॉल तैयारी अलग होती है। तो कभी-कभी टॉपर लोग क्या करते हैं, जो, अ, एंट्रेंस या बोर्ड्स के जो टॉपर होते हैं, वो एंट्रेंस के टॉपर नहीं बन पाते। कभी-कभी तो टॉपर लोग एंट्रेंस तक निकाल नहीं पाते हैं। दो दोस्त, दोनों दोस्त साथ में बैठते थे, एक यहाँ के AMU के सिटी स्कूल का टॉपर, इलेवेंथ एंट्रेंस की कहानी सुना रहा हूँ, अपने स्कूल का टॉपर, और दूसरा दोस्त वो स्कूल में टॉपर नहीं था, हाँ, लेकिन सत्तर अस्सी परसेंट उसके आ जाते थे। उसके पढ़ने की तरीके थी, वो कॉम्पिटिटिव वे में पढ़ता था, चीजों को आसान में कैसे करना है, कैसे उसको चुटकियों में बना सकते हैं सवाल, उस पर ज्यादा फोकस करता था, इसलिए वो अपने बोर्ड्स में ज्यादा फोकस नहीं कर पाता था। राइटिंग स्किल उसकी अच्छी नहीं थी, और जिसका जिसका बोर्ड्स में टॉपर था उसकी राइटिंग स्किल अच्छी थी। दोनों ने साथ मिलकर मेरे साथ एंट्रेंस की तैयारी की, दोनों ने एंट्रेंस दिया। पहले बोर्ड्स का रिजल्ट आता, फिर से वो अपने स्कूल का बोर्ड का टॉपर निकला। रिजल्ट आया एंट्रेंस का, जो बंदा बोर्ड का टॉपर था उसकी रैंक 400 समथिंग थी, जो एंट्रेंस में बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहा था, जिसके टेक्निकल यानी कॉम्पिटिटिव स्किल अच्छी थी, उसकी रैंक 8 आई। दो दोस्त एक ही साथ एक ही टीचर से पढ़ रहे हैं, एक ही स्कूल में पढ़ रहे हैं, एक बंदा 400 450 रैंक लेकर के आता, दूसरा बंदा एंट्रेंस में 8 रैंक लेकर आता। फिर से वो लोग दोनों साथ में तैयारी करते हैं, लेकिन प्लान को चेंज करते हैं। एक आईआईटी की तैयारी करता है रैंक 8 वाला, दूसरा वाला नीट की तैयारी करता है। नीट की तैयारी करते करते, बिकॉज इसने अभी तक ये नहीं देखा कि एंट्रेंस की तैयारी करना अलग तरीका होता है, इसमें, आ, तरीके चेंज हो जाते हैं, पढ़ने का मेहनत चेंज हो जाता है, डेडिकेशन ज्यादा मांगता है। उस बंदे ने शायद अभी तक नहीं सीखा, 3 साल में भी उसने नीट क्वालिफाई नहीं कर पाया। ये बंदा पहले साल के अंदर आईआईटी में क्वालिफाई करता है, 10,000 के अंदर इसकी रैंक आती है आईआईटी में। अब पता नहीं इसने आईआईटी तो शायद सुनने में आया था, इसने आईआईटी ज्वाइन नहीं किया था, इसने और भी कहीं दिल्ली का कोई कॉलेज, अच्छा कॉलेज से वहां से उसने इंजीनियरिंग किया। अभी वो 4 साल 5 साल हो चुके हैं उस बंदे को। उस बंदे को मैंने पढ़ाया आज से 7 साल 8 साल पहले।
तो क्या समझ में आता है कि जो आपको ये लाइफ जी रहे हो ना, आप academic life, competitive life, your school life and your entrance life, ये दोनों डिफरेंट लाइफ। हाँ, यहाँ पे जो आप एकेडमिक में कॉन्सेप्ट सीखते हो, एप्लीकेशन यहाँ पे आता है, वो कॉन्सेप्ट यूज होते हैं आपके कंपटीशन में, लेकिन उसको करने का नजरिया, तो सोचने का नजरिया, नजरिया वो चेंज होता है। तो आप अगर स्कूल के अपने टॉपर नहीं है तो बुरा मत मानना, आपको साबित करने का भी यहाँ पे एक अच्छा मौका मिला है। कितने ऐसे बच्चे जानता हूँ जो अपने स्कूल के टॉपर नहीं है, एंट्रेंस में फर्स्ट बार में निकाल के दिखा दिया, फिर उसकी और वाहवाही होती है। अरे गांव में, शहर में, मोहल्ले में, पूरा फैमिली में नाम, भाई यार क्या बात है, नाइन्थ एंट्रेंस निकाला। पंद्रह हजार लोगों में, वो साढ़े चार सौ लोगों में से काउंट होता है जिसने नाइन्थ एंट्रेंस दिया और AMU में, जामिया में सिलेक्ट होकर दिखाया। तो ये आपके लिए और गर्व वाली बात होती है। तो अगर आप अपने स्कूल के टॉपर नहीं हो ना, तो टॉप से भी ऊपर करने का ये मौका है। ठीक है सर, कहानी को आगे बढ़ाते हुए आपने कहा कि कछुए ने प्लानिंग तो कर लिया था कि आगे पानी में क्या करना, खरगोश ने प्लानिंग नहीं की थी। तो third part of the story जहां पे खरगोश हारा, दैट इज ऑल बिकॉज कि उसने प्लानिंग नहीं की थी कि यार AMU का एंट्रेंस हो गया, AMU में सारी तैयारी कर लिया, जामिया का एंट्रेंस आने वाला एक महीने बाद जामिया का एंट्रेंस होगा, और अभी भी वो हिंदी इंग्लिश पढ़े जा रहा है, हिंदी और उर्दू पढ़े जा रहा है। उसको पता होना चाहिए कि जामिया में हिंदी और उर्दू नहीं आएगा, उसको पता होना चाहिए कि जामिया में सौ सवाल आते हैं, उसको पता होना चाहिए जामिया का लेवल ऑफ क्वेश्चन कैसा होता है, जामिया कहां से उठाता है, उसके लिए एसएसटी को अलग से पढ़ना है, प्लानिंग करना है। जामिया में आपको एक दिन पहले जाकर के वहां पे रुकना पड़ेगा, वहां पे कौन है जानने वाला आपका, कहाँ रुकोगे, अलीगढ़ आओगे तो अलीगढ़ में कहाँ रुकोगे, ये सब प्लानिंग होती है। रैंडम आए उठा के आओ उस होटल मिल जाएगा, आया तो पता चला यहाँ होटल ही ना मिल रहा है, ढूंढ रहे हैं इधर उधर कहीं होटल ही नहीं मिला, रात में नींद खराब हुई, अगले दिन सुबह में आकर के टेस्ट दे ही नहीं पाई सही, तो नींद पूरी हुई नहीं थी, कहाँ गई प्लानिंग। तो आप जो काम कर रहे हैं उसमें आपके प्लानिंग की भी बहुत जरूरत है कि आप अगला टेस्ट इस BHU पैटर्न, क्या बोला था मैंने BHU पैटर्न, ये सबसे तगड़ा टेस्ट होगा, टफ लेवल के सवाल होंगे। अभी आज जो आपने सवाल किया दे आर ऑल तगड़े सवाल। क्यों रखा मैंने BHU का लास्ट, जब आप तैयार हो गए तगड़े लेवल के सवाल करने के लिए। और एग्जैक्टली अरबाब ने कहा अगर रैबिट पहले से प्लानिंग पता होता तो अपने लिए बोट का इंतजाम किया होता पहले से, उसे अपने लिए होटल का इंतजाम किया होता, दिल्ली में कहाँ ठहरना है या अलीगढ़ में कहाँ ठहरना है, लोगों से बात करके रखा होता। तो प्लानिंग इज मोस्ट इंपॉर्टेंट। क्या आप प्लानिंग किस हिसाब से करते हैं, आपको जरूरत है, आपने जो टॉपिक आपके कमजोर चल रहे हैं उस पर भी फोकस करने की जरूरत है। और यही है आपका fourth part of the story, the last part of the story. दोनों तीन तीन बार रेस दौड़े, दोनों में दोस्ती हो गई। कहा कि यार अब जो रेस दौड़ेंगे हम लोग दोनों साथ में दौड़ेंगे और दोनों को मिसाल कायम करके दिखाएंगे कि यार दोस्ती है तो ऐसी, ये दोस्ती यारी वाली, साथ में पढ़ रहे हो कोचिंग में, साथ में ज्वाइन किए हो, एक साथ वीडियो देखते हो, एक साथ पढ़ते हो, एक दोस्त का सिलेक्शन हो जाता दूसरे का नहीं होता है, कितना बुरा लगता होगा।
तो ऐसी दोस्ती किस बात की? हुआ क्या, दोनों रेस फिर से दौड़े, फट से खरगोश ने क्या किया, कछुए को अपने पीठ पे उठाया और रोड पे जमीन पे दौड़ना शुरू। और जैसे ही पानी आया कछुए ने अपने ऊपर डाला, दोनों एक साथ रेस को सबसे कम टाइम में हासिल करके दिखा दिया और लोगों को दिखा दिया कि दोस्ती यारी तो ऐसी। तो कहना क्या चाहता हूँ, कहना ये चाहता हूँ कि देखा जाता है अक्सर जिस भी बंदे का मैथ अच्छा है तो थोड़ा साइंस के बायोलॉजी वाले पोर्शन में थोड़ा क-, खराब है। काहे भाई होता है मेंटेलिटी, तभी तो पीसीबी पीसीएम का कॉन्सेप्ट लेकर आता है, डॉक्टर इंजीनियर बनता है बंदा कि मैथ अच्छा है बायो कमजोर चल रहा है तो चलो पीसीबीएम में चले जाओ। नहीं भाई, एक टॉपर वाले बंदे का कभी कोई सब्जेक्ट खराब नहीं होता है, वो अपने चॉइस की वजह से अपना सब्जेक्ट लेता है। आप टॉपर हो, आपको कोई सब्जेक्ट खराब नहीं होना चाहिए, आपका सब कुछ अच्छा होना चाहिए। सर मेरी उर्दू कमजोर चल रही है, अरे कमजोर कैसे है, टॉपर की क्वालिटी नहीं कोई चीज कमजोर है। तो सर कैसे इंप्रूव करें, यानी you should know your weak areas. आप अपने वीक एरियाज, अगर आप दोस्ती यारी करो तो ऐसे लोग से करो जो आपको हेल्प करे। आप पेरेंट्स से बोलो कि मेरा ये वीक कमजोर चल रहा है, या आप टीचर से बोलो मेरा ये पार्ट कमजोर चल रहा है, या सबसे पहले आप लोग तो बोलते ही नहीं हो, इसलिए नहीं बोलते हो, शर्माते हो। तो हमने क्यों रखा है आपका संडे वाला टेस्ट अलग अलग पार्ट, हिंदी का अलग होगा, इंग्लिश का अलग होगा, उर्दू अलग होगा, मैथ अलग होगा, साइंस अलग होगा, एसएसटी अलग होगा, क्यों? इसीलिए तो, ताकि अपने आप को तो जज करो कि आपके मार्क्स कितने आ रहे हैं, कहाँ पे कम आ रहे हैं मार्क्स, किस पे कम मार्क्स जा रहे हैं। इसीलिए रखा है स्टार्टिंग के जितने भी संडे वाले टेस्ट है, टिल योर सिलेबस कंप्लीट्स, आपको ये पता चल जाना चाहिए कि आप कितने कंसिस्टेंट हैं, कितने देर पढ़ के कितने मार्क्स ला रहे हैं। इस जामिया पैटर्न के टेस्ट में आप लोग सबको लिखना है, आपको अपने पास रिकॉर्ड भी रखना है कि जामिया पैटर्न के फर्स्ट टेस्ट में मेरे इसमें इतने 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 मार्क्स थे। रिकॉर्ड फाइल बनानी है आप लोग सबको। वैसे आप लोग का फाइल हमारे पास भी रहता है, हर ऑनलाइन वाले बच्चा का हमारे पास रिकॉर्ड फाइल होता है। हम आपका ना गुलाम अशरफ चाहे ना अगर अपना पता करने के लिए तो मेरे जामिया वाले टेस्ट में कितने कितने मार्क्स हैं, सब हमारे पास लिखा हुआ रहता है। एक परफॉर्मेंस सेक्शन तो है ही है, वो आप देख रहे होते हो। हम लोग रिकॉर्ड फाइल भी बनाते हैं एक एक बच्चे का, आप भी अपना खुद का बनाओ ताकि ये देखो कि आप AMU वाले टेस्ट में मैथ में कितने कितने मार्क्स आ रहे हैं। AMU वाले टेस्ट का एक जगह रिकॉर्ड, जामिया वाले का एक जगह, BHU वाले का एक जगह, ताकि उसको एनालाइज करने में आपको फायदा हो कि AMU वाले टेस्ट में मेरा यार सच में सही जा रहा है, मैं उर्दू में वहां पे कमजोर पड़ रहा हूँ, या AMU वाले में टेस्ट में जो हो रहा है उसमें मैथ मेरी कमजोर पड़ रही है, जामिया वाले में तो सही कर पा रहा हूँ, BHU वाले में कर रहा हूँ, AMU में कमजोरी चल रही है। अपने वीक एरियाज को पता करो और उस पर काम करना शुरू करो। समझ में आया क्या बोलना चाह रहा हूँ? तो पहले वीक एरियाज कैसे पता करेंगे? पता करेंगे आपके जो संडे वाले टेस्ट हैं। क्यों मैं संडे वाला टेस्ट को आपको अलग-अलग ले रहा हूं? मैं इसलिए ले रहा हूं। क्यों सारे बच्चों को बोलता हूं कि संडे टेस्ट मत छोड़ना, कुछ भी हो जाए। दो दिन क्लास किए हो, रिकॉर्डिंग दो ही दिन देखा है, एटलीस्ट दो दिन में तो देखो तुम चालीस मार्क्स ला रहे हो, पैंतालीस ला रहे हो, साठ ला रहे हो, नब्बे ला रहे हो, कितने ला रहे हो।
तो फिर से रिवाइज करते थे। First part was slow and steady wins the race. Slow को अगर फास्ट कर सकते हो फास्ट कर लो और और अच्छा रिजल्ट दोगे। फास्ट के साथ अगर प्लानिंग के साथ चल रहे हो, कौन सी चीज कब पढ़नी है, क्या पढ़ना क्या नहीं पढ़ के जाना है। जैसे अगले संडे BHU का टेस्ट होने वाला है, उसमें उर्दू नहीं आएगा, उर्दू को रिवाइज करने की जरूरत नहीं है। पांच सब्जेक्ट आएंगे, पांचों सब्जेक्ट डे वन से जितना भी पढ़ाया गया स्टार्टिंग से सब आएगा। पिछले टेस्ट में तो नहीं किया मैंने ऐसा, लेकिन अगले बार याद रखना एचसीएफ एलसीएम का भी सवाल होगा और लेवल वाले सवाल होंगे, तगड़े वाले सवाल होंगे एचसीएफ और एलसीएम के। लीनियर इक्वेशन के अब तगड़े वाले सवाल पढ़ लिए हो, थोड़ा सा दीवान सर ने जो पढ़ाया पॉलिनो पॉलीगन्स वो भी फिनिश हो चुका होगा, तो और तगड़े लेवल के पॉलीगन के सवाल होने वाले हैं। तो BHU टेस्ट आपका तगड़ा होगा, साइंस में भी ऐसे ही होगा तगड़ा सवाल। तो अगले बार आपको अपने वीक एरियाज पे भी फोकस करना है कि अब देखना है कि आप कितने शानदार परफॉर्म कर सकते हो। This is all about the story. काफी लंबी स्टोरी थी, छोटी सी स्टोरी को काफी चीजें मैंने यहाँ पे बताई है। अगर किसी ने गौर गौर से सुना होगा तो उसको इस पॉइंट्स लिखते रहना चाहिए। मुझे पता है जैसे कश्मीर वाले लोग हैं उसको हिंदी नहीं पढ़ाई जाती, तो उसको पता होना चाहिए कि वो मैं अपनी हिंदी को कैसे सही करना है। यूट्यूब पे बहुत सारे लेक्चर्स हैं जो हिंदी स्टार्टिंग से हिंदी सिखाते हैं, ठीक है, स्टार्टिंग से हिंदी सिखाते हैं कि हिंदी में का खा गा, उसको सुनना शुरू करो। हिंदी कब तक कमजोर रखोगे? जिस भी बंदे की हिंदी कमजोर है, कश्मीर वाले लोग, आप याद रखना यहाँ आने के बाद आपको हिंदी पढ़नी है, नौवीं और दसवीं में आपको हिंदी में पास होना है। कैसे पास करोगे? निकाल तो लोगे एंट्रेंस, चलो हिंदी का नौ का नौ, आठ का आठ सवाल छोड़ दिया हमने, तब भी सेवेंटी फाइव मार्क्स ले आए। स्टडी जित, उतना ही पढ़ो सारी जितने में आपके जितने भी काम है, डीपीटीज हैं, क्लास नोट्स एक एक चीज टिप्स में होनी चाहिए, आपके जो होमवर्क्स मिल रहे हैं वो सारे बनने चाहिए, क्लास एक भी नहीं छूटनी चाहिए, इतना पढ़ लो बस। अब उसके लिए तुम्हें चार घंटे लगते हो या चालीस मिनट लगते हो, this all depend upon you. तो ये कहना कि भाई अभी मैं छह घंटा पढ़ना जरूरी है, कोई जरूरी नहीं। कोई बच्चा दो घंटे में सारी चीजें कवर कर लेता है, कोई बच्चा चार घंटे लेता है, तो वो आपके कैपेबिलिटी पे डिपेंड करता है कि आप कितना टाइम, ठीक है। ओके बच्चों, काफी टाइम ले लिया आज, माजरत चाहूंगा, लेकिन कुछ चीजें सिखा के जा रहा हूं, जो चीजें सीख रहे हैं उसको नोट किया करो। ऐसी कहानियां तो यूट्यूब पे भी, भी और कहीं कहीं भी सुनते रहते हो, लेकिन कभी आप नोट नहीं करते हो। काम काम की अपने डायरीज में लिखा करो और पॉइंट्स बनाया करो कि आज सर ने क्या सिखाया है, वो सब चीजों पे गौर फिक्र किया करो और उसको बार बार रिमाइंड किया करो। हाँ नहीं, नवाब सर ने ये बात बताई थी मेरे को, आज चार पॉइंट नवाब सर ने बताई है, चारों पॉइंट लिखो कि किस चीज पे मेहनत करनी है, हमारे वीक एरियाज लिखो। मैंने आपको बताया AMU के सारे रिजल्ट एक जगह करो, जामिया के एक जगह करो, BHU के एक जगह करो, ताकि जितने भी रिजल्ट में मार्क्स आते जा रहे सब चढ़ाते रहो वहां पे। कुछ दिन का कुछ टाइम का काम है, लेकिन इंप्रूवमेंट दिखेगा, रिजल्ट दिखेगा इंशाल्लाह। ठीक है बच्चों, चलो बाय, अल्लाह हाफिज, गुड नाइट।
अल्लाह हाफिज सर।
अल्लाह हाफिज, गुड नाइट।